माफिया जॉन अतिक एहमद और उसके भाई अश्रफ की एप्रिल में प्रयागराज में पुलिस हिरासत में गोलियों से भून कर हत्या कर दिगाई थी अतिक एहमद और अश्रफ प्रयागराज में इसी साल फरवरी में हुए उनेश पाल अत्याकान में आरूपी भी थे पुलीस ने अतीक एहमद और अश्रफ की हत्या के मामी में गुरुवार को चार्जशीट दाखिल कर दी पुलीस ने अपनी चार्जशीट में दावा किया है कि अतीक और अश्रफ की हत्या में सुपारी किलिंग और गहरी साजश का सबूत नहीं मिला है पुलीस ने अपनी चार्जशीट में मौके से गरफता अरुन मौर्य, सनी और लवले इश्टिवारी को ही आरोपी बनाया है साइटी की तरफ से दाखिल की गई चार्जशीट पर कूट ने संग्यान लेकर प्रताप गढ़ जेल में बन्द तीनों आरोपी को शुकरवार को तलब किया है दरसल 24 फरवरी को प्रयाग राज में दिन दहाड़े उमेश पाल की हत्या कर दी गई थी उमेश पाल की पत्नी की शिकायत पर पुलीस ने अतीक कहमत और उसके भाई अश्रफ उसके बेटे असद समीत नौ लोगों को आरोपी बनाया था पुलीस पूस्ताज के लिए साबर मती जेल से बंद अतीक और बरेली में बंद अश्रफ को प्रयाग राज लाई थी यहाँ 15 एपरिल की रात को पुलीस अतीक और अश्रफ को मेडिकल के लिए अस्पताल में लाई थी अस्पताल के बाहर अरुन मौरी सनी और लवलेश पत्रकार बन कर पहुँचे और जैसे ही अतीक और इसके भाई अश्रफ ने मीडिया से बात करना शुरू की तीनों ने तावर तोर फाइरिंग कर दी इस दरान करीब 18 रांड गोलिया चली जिन में से आठ गोली अतीक अहमत को लगी दोनों की मौके पर हील मौत हो गई थी अतीक और अश्रफ की हत्या के मामे में पुलीस ने दोहजार शपन पेज की चार्जशीट दाखिल की है इसमें से दोहजार पेज में पुलीस की केस डारी नक्षा नजड़ी पोस्ट मातम रिपोर्ट चालान फोटो परिक्षंस रिपोर्ट गवाहों की बयान सिस्ट्री फ अमेंडवेंट के अप्ट की धारा साथ के तहत चार्जशीट दाखिल की है चार्जशीट के मताबिक पुलीस को अतीक अश्रफ की हत्या में किसी भी तरह की सुपारी किलिंग कोई बरिस साजश या अन्य मास्टर मांइंड के इशारे पर हत्या किये जाने के कोई सबूत न भी बताया है पुलीस ने चार्जशीट में दावा किया है कि यह तीनों शूटर तो तेरह हैप्रिल को ही अधिक और अश्रफ की हत्या करना चाहते थे तीनों को भी पहुंचे थे लेकिन वकीलों की भीड और भारी पुलीस बंदवस्त को देखकर घटना को अंजाम नहीं भी और रिपूर्ट दिली समाचा